नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। सजा बन जाती है गुजरे वक्त की निशानियां, न जाने मतलब के लिए क्यों मेहरबान होते हैं लोग। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज की डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी बधाइयां हो और शुभकामनाएं हो। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। अगर आप निरंतर कोशिश करोगे तो आप अपनी जिद को पूरा कर पाएंगे। सफलता मिलती नहीं, हासिल करनी पड़ती है। हमें जो भी मिला है भाग्य से ज्यादा ही मिला है। अगर पांव में जूते नहीं हैं तो अफसोस मत कीजिए, क्योंकि दुनिया में कईयों के पास पांव भी नहीं है। गुड लक को मानो, बैड लक जैसा कुछ नहीं है। जो होता है अच्छे के लिए होता है। कोई भी कर्म करो तो एक बात हमेशा ध्यान में रखो कि भगवान हमेशा ऑनलाइन रहता है। सब्र और संतोष की परिभाषा तो कोई पंछियों से सीखे। शाम को जब वो वापस घोंसले में जाते हैं तो अगले दिन के लिए चोंच में एक भी दाना नहीं होता। जब वक्त बदलता है तो बाजी नहीं, जिंदगी पलट जाती है। वो मेहनती नहीं जो किस्मत से शिकवा करते हैं, उगने वाले पत्थर का सीना चीर के उग जाते हैं। अगर आप अपने आप में विश्वास रखते हो तो कामयाबी को रोकना नामुमकिन है। आज कांच की तरह सबको चुभते हैं, जिस दिन आईना बन गए सारा जमाना देखेगा। आपके लिए काम वो बड़ा खास करते हैं जो आपकी पीठ के पीछे बकवास करते हैं। मेहनत जारी है, जल्द ही आगे आएंगे, दुनिया देखती रह जाएगी, ऐसा नाम कमाएंगे। भगवान हमसे जो भी लेते हैं उसे हमेशा दोगुना वापस करते हैं। आपको जो भी पल मिले हैं उनके लिए भगवान का शुक्रिया अदा करें। कर्म अच्छे करोगे तो किस्मत भी दासी है, नियत अच्छी होगी तो घर पर ही मथुरा काशी है। जब कोई आपका हाथ और साथ दोनों छोड़ जाता है तो भगवान आपकी उंगली पकड़ने के लिए किसी ना किसी को जरूर भेजता है। अरे चिंता मत करो, क्योंकि जिसने तुम्हें इस दुनिया में भेजा है उसे आपकी ज्यादा चिंता है। जिसके ऊपर भगवान का हाथ है उसे कोई दुख कैसे हो सकता है। अगर मांगना ही है तो ऊपर वाले का सहारा मांगो जो बुरे वक्त में साथ देता है। लोग तो रंग बदलते हैं और ऊपर वाला वक्त बदलता है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि आज आपके लिए जो है शुभ रंग रहने वाला है ऑरेंज कलर और लकी नंबर जो रहने वाला है वो नंबर आठ बन रहा है आज का। ग्रह कहते हैं कि पैसों के व्यवहार में आज कोई आपको फंसा सकता है। पर्स संभल कर रखिएगा, आजकल पर्स चोर खो रहे हैं बहुत ज़्यादा, इसलिए आप भी ज़रा संभल कर रहिए। काम के नए अवसर भी मिलेंगे आपको और काम के बारे में फैसला लेते समय अपनी दिलचस्पी का भी ज़रा ध्यान रखिएगा। जो अवसर आपको आगे भी फायदा दे उसी का चुनाव करें, चयन कीजिए। आज का दिन आपके लॉजिक को झिंझोड़ देने वाला होगा। विचलित मन स्थिति कुछ देर तनाव तो पैदा कर सकती है, परिवार में कुछ फैसले आपके मन के विरुद्ध भी हो सकते हैं, यानी कि यूँ कहें तो आज का दिन थोड़ा बहुत जो है कह सकते हैं छोटे से लफ्ज़ों में कि मिला जुला रहेगा। साथ में आज आपको अपने ऊपर भी थोड़ा टाइम देना चाहिए, जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट है। आज आपकी राशि के स्वामी सूर्य का राशि में विराजमान होना आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस और आत्मबल को जो है बहुत ही बड़ा चढ़ाकर दिखाएगा, यानी कि बहुत ही बढ़िया रहेगा। मूल्यवान वस्तुओं की खरीदारी से आज आपका समय व्यतीत हो सकता है, यानी कि बहुत महंगी चीज़ें खरीदेंगे आज। सामाजिक गतिविधियों में भी आप सम्मानित हो सकते हैं। कभी-कभी ईगो की वजह से आप अपने ही नुकसान कर बैठते हैं, तो इसलिए अपने स्वभाव में थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी लाइए, वर्सटैलिटी लाइएगा। नज़दीकी मित्र या फिर भाई के साथ छोटी सी बात का बहुत ही बड़ा इशू बन सकता है, जिसका कारण आप खुद होंगे। आज का दिन आप शान से गुजार पाएंगे और घर का कोई सदस्य आपकी सारी मांगे आज पूरी कर सकता है। थोड़े ही प्रयास में ज़्यादा फल देने वाला दिन होगा आज का। स्टूडेंट्स अपनी पढ़ाई की तरफ ध्यान देंगे। बाहरी चकाचौंध आपको लक्ष्य से विचलित कर सकते हैं। साथ में आज किए हुए कार्य का उचित श्रेय मिलेगा आपको। आज आप समाज, मित्र और परिवार में अलग ही स्थान बना पाएंगे अपना। किसी नए काम की जिम्मेदारी आपका रुतबा भी बढ़ा सकती है। आज आप जो है घर की काफ़ी ज़्यादा एक्टिविटीज़ में भी बिजी नज़र आएंगे, जिससे कि थकावट होना स्वाभाविक होगा और आपको पेट दर्द या कमर दर्द भी हो सकती है, इसलिए आपको ध्यान में रखकर ही भारी चीज़ें उठानी चाहिए। साथ ही असामान्य व्यक्तियों के साथ समय काफ़ी ज़्यादा आपका स्पेंड हो पाएगा, जिसकी वजह से है आपकी जो प्रतिष्ठा है वो बहुत ही बढ़ती नजर आएगी। विद्यार्थी अपनी पढ़ाई के प्रति पूरी तरह फोकस रखेंगे। टेक्निकल क्षेत्र से जो जुड़े युवा वर्ग हैं, जो काम कर रहे हैं या विद्यार्थी हैं, उनको बहुत ही बड़ी उपलब्धियां हासिल हो सकती हैं IT world में। ससुराल पक्ष के साथ किसी बात को लेकर कुछ गलत फहमियां हो सकती हैं। आर्थिक गतिविधियों पर ही कुछ मंदी देखने को मिल सकती है, लेकिन फिर भी तंगी नहीं होएगी। आज चचेरे भाई बहनों के साथ जो संबंध है वो बेहतर बनाकर रखिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए बात करते हैं बिजनेस और करियर की। तो आज कार्यक्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ सकता है। आज आपके कामों को सुचारू रूप से कंप्लीट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत होगी। अपनी योजनाओं को गुप्त रखिएगा और धीरे-धीरे स्थितियां सामान्य होती नजर आती चली जाएंगी। वहीं आज आर्थिक व्यवहार की जिम्मेदारी पूरी तरह से मत लीजिएगा, बल्कि आपको जिम्मेदारी को बांटना चाहिए। मिलजुल कर काम करें, टीम वर्क करें तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट आज आपको देखने को मिल सकते हैं। साथ ही में इम्पोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड जिनके बिजनेस हैं उनमें किसी प्रकार के नुकसान होने की संभावना दिखाई दे रही है आज के दिन। थोड़ी सी सावधानी बरतने से आपकी काफ़ी ज़्यादा जो प्रॉब्लम्स हैं उनका सोल्यूशन निकल सकता है, ये आप पे डिपेंड करता है। आज नौकरी पेशा व्यक्तियों को विदेश से रिलेटेड कोई उपलब्धि हासिल हो सकती है, किसी तरह की कोई चीज़ हासिल हो सकती है।
साथ में आज सितारे ये भी कहते हैं कि आपको अपने वरिष्ठ अधिकारियों पर विश्वास करना चाहिए, मिलजुल कर रहना चाहिए, तभी तो आप में जो है चीज़ें बढ़िया तरीके से हो सकती हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की जो है लव लाइफ के बारे में। तो आज के लव लाइफ कहती है कि जीवन साथी के आज स्वास्थ्य को लेकर चिंताओं वाली स्थिति बनी रहेगी, लेकिन आप जो है घर और व्यवसाय दोनों में जो है सामंजस्य बना कर रखिएगा, तभी बेटर रिजल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। वहीं आज रिलेशनशिप का तनाव रिश्तों को तोड़ भी सकता है। अगर आप किसी प्रकार का फ्लर्ट कर रहे हैं तो मत कीजिए, छोड़ दीजिए, इसमें कोई भी किसी का भी फ़ायदा नहीं है। अगर निभाना ही चाहते हैं तो ज़रा सीरियस रिलेशनशिप निभाइएगा ताकि किसी को नुकसान ना होने पाए। साथ ही में सितारे कहते हैं कि विवाहित जीवन आज खुशनुमा भी बना रहेगा कई लोगों का। घर में किसी प्रकार का धार्मिक आयोजन भी कर सकते हैं आप, जिससे जो है घर का माहौल जो है काफ़ी पॉजिटिविटी में तब्दील हो सकता है, जिससे है आपको और आपके घर वालों को काफ़ी सुकून पहुंचेगा। भाई आज पार्टनर का ध्यान आज पूरी तरह से आप पर ही होगा, वो आपका बेहद ध्यान रखेंगे आज के दिन, काफ़ी केयरिंग है आपके हस्बैंड या आपकी वाइफ। तो चलिए बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। तो स्वास्थ्य है आप काफ़ी ठीक रहेगा आप में से लोगों का। काम की अधिकता की वजह से बस मानसिक तनाव हो सकती है आज आपको, प्यार की चोट लग सकती है आप में से कुछ लोगों को। और साथ में है आज आपको जो है ब्लड से रिलेटेड बीमारियों से सतर्क रहना होगा, इन्फेक्शन हो सकती है। तो आज जो है ब्लड प्योरिफिकेशन के लिए आपको नीम का जो है इस्तेमाल करना चाहिए। जिनको एसिडिटी है, गैस के प्रॉब्लम्स हैं, उनको जो है अपने खाने पीने की चीज़ों पर जो है ध्यान देना होगा और गर्म तासीर वाली चीज़ें मत खाइएगा, परहेज़ करना होगा। तो चलिए अंत में बात कर लेते हैं आज की जो है विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके विशेष उपाय कहता है कि आज आपको जो है बजरंग बाण का पाठ पढ़ना चाहिए। साथ में अगर आज आप जो है शनि चालीसा का पाठ करते हैं, उसमें भी आपको बहुत ही फ़ायदा काफ़ी हद तक मिल सकता है। इसी के साथ ही सूर्य नमस्कार, सूर्य चालीसा वो आप दिन प्रतिदिन पढ़ते रहिए। और हाँ, आज जो है अगर आप किसी ज़रूरतमंद को जो है कुछ चीज़ें दान में करते हैं, गुप्त रूप से देते हैं, किसी को बताकर मत कीजिएगा, तो वो बहुत ही ज़्यादा फलदायक साबित होगा, उनको भी खुशी मिलेगी और भगवान की प्रसन्नता भी आप पर बनी रहेगी। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।